नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में चौबीस फरवरी को हुए उमेश पाल हत्याकांड की कहानी परत दर परत अब खुल रही है और जो जानकारी मिली है वो बहुत ही चौंकाने वाली है। इसका प्लान खुद mafia don atique ahmed ने साबरमती जेल में बनाया था और उससे वहीं पर दो शूटर्स मिले थे। उन शूटर्स को बरेली जेल में बंद उसके छोटे भाई अशरफ से मिलने को कहा गया था। ये शूटर्स और atique ahmed का तीसरा बेटा असद दस ग्यारह फरवरी को बरेली जेल में बंद अशरफ से मिले थे। वहाँ पे पूरी योजना बनाई गई। जो शूटर्स और बदमाश मिले वहाँ पे, उसमें विजय चौधरी उर्फ उस्मान भी शामिल है, जो हाल ही में पुलिस के एनकाउंटर में मारा गया है। अतीक के बेटे असद ने जब अपने चाचा से मुलाकात की थी, उस दौरान पूरी योजना को टच दिया गया और अशरफ ने असद से कहा था कि तुम्हें गाड़ी में ही बैठे रहना है, मॉनिटर करना है, बाहर नहीं निकलना है। लेकिन उमेश पाल को बचकर भागता देखकर असद अपने को रोक नहीं पाया, जोश में होश खो बैठा और फायरिंग करने के लिए आ गया। सामने सी सी टी वी फुटेज में हो गया कैद। दस फरवरी को भी प्रयागराज से शूटर और कुछ गुर्गे बरेली पहुंचे थे। यहां शूटर्स ने प्रयागराज निवासी आकिब की I D का इस्तेमाल किया। जिस I D पर अजहर बरेली जेल में अशरफ से मिला था, वह जांच में फर्जी निकली। अजहर ने खुद को बरेली के जगतपुर का निवासी दर्शाया था। ऐसे में आरोपियों पर धोखाधड़ी की भी धारा अब बढ़ सकती है। बरेली जेल में बंद अशरफ से मुलाकात करने वालों की लिस्ट बहुत लंबी है। जांच एजेंसियों ने सर्विलांस रिकॉर्ड के आधार पर पचास लोगों की सूची तैयार की है। इसमें से नौ लोग ऐसे हैं जिन्होंने बार बार अशरफ से मुलाकात की थी। इनमें अशरफ के साले सद्दाम की प्रेमिका भी शामिल है। इसी प्रेमिका की बार बार बात हो रही है कि आखिरकार वो महिला कौन थी जो बार बार अशरफ से मिलने के लिए जा रही थी। अब ये बात साफ हो गई है कि वो अशरफ के साले सद्दाम की प्रेमिका है। पुलिस सद्दाम और लल्ला गद्दी की तलाश में जुटी है और प्रेमिका को भी तलाश रही है। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक प्रयागराज में हुई उमेश पाल की हत्या से पहले ग्यारह फरवरी को शूटर विजय चौधरी उर्फ उस उस्मान भी बरेली गया था। उसने गुड्डू मुस्लिम और गुलाम के साथ जेल में अशरफ से मुलाकात की थी। बरेली जेल में बिना पर्ची के अवैध तरीके से अशरफ से उसके गुर्गों की मुलाकात कराई जाती थी। इस मामले को लेकर के बिथरी चैनपुर थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई जा चुकी है और जेल के सिपाही समेत चार लोगों को जेल भेजा जा चुका है। इस वक्त सबसे ज़्यादा सरगर्मी से यदि किसी को तलाश रही है तो mafia don atique ahmed का बेटा असद, अतीक की पत्नी shaista parveen और के साले सद्दाम को। सद्दाम छब्बीस दिसंबर के बाद से बरेली नहीं आया, लेकिन उसके गुर्गे लगातार अशरफ से मिलते रहे। इसमें बारादारी क्षेत्र का निवासी लल्ला गद्दी भी शामिल है। सद्दाम और लल्ला गद्दी की तलाश में एस टी एफ कई टीमें बना करके जोर शोर से जुटी हुई है। इसी क्रम में उस महिला को भी ढूंढा जा रहा है, क्योंकि उससे राज खुलने वाला है कि आखिरकार वो क्यों मिला करती थी। तो एक बात अब साफ होती हुई एकदम नज़र आ रही है कि जिस विजय चौधरी उर्फ उस्मान को अभी तक उसके परिवार वाले मान रहे हैं कि अतीक से उसका कोई रिश्ता नहीं था, उससे ऑफ the record यानी कि बिना एंट्री के अशरफ से जेल में मिलवाया गया था और वहाँ पे ही उसको ये जिम्मेदारी दी गई थी कि तुम शूट करोगे। यदि विजय चौधरी उर्फ उस्मान अकेले ही उन दोनों तीनों को मार लिया होता तो शायद और शूटर सामने नहीं आते, लेकिन गोली लगते ही गिर गया था उमेश पाल और सुरक्षाकर्मी। इसके बावजूद हिम्मत करके दोनों ने अपने को संभाला और भागने लगे। शूटर्स को लगा कि ये बच सकते हैं, लिहाजा अतीक का बेटा असद और तमाम शूटर्स सामने आ गए, जिसमें गुड्डू मुस्लिम बमबाजी कर रहा था और गुलाम जो है शूट कर रहा था। तो कुल छः शूटर्स मौके पे इस घटना को अंजाम दे रहे थे। उसी में पोल खुल गई असद के सामने आने से और अतीक उसका पूरा परिवार फंस गया। अब देखते हैं कि जो अशरफ का साला है सद्दाम और उसकी प्रेमिका कब पुलिस के हत्थे चढ़ती है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.